इस वीडियो में विम्सक्न करेंगे हमारे ब्लाइक्टराकिंग सीरिस का पहला सवाल प्लॉट-फिल की तो इस कोस्टिन में हमें एक NXM का टूड़ी आ्री दे रहे गाए, एक NXM का मैट्रिक्स ये रखा है जिसमें 1 और 0 प्रेजिट है ठीक है और हम इनीशियली टॉप लेफ्ट कॉर्णर पर खड़े हैं मतलब स्राइटिंग में खड़े हैं और हमें बॉटम राइट कॉर्णर जो हमारे डेस्टिनेशन है वहाँ पर रीच करना है हमें सिफ चार मुवमे लिए देखते है हमारा सवाल फ्लट फिल हुद इंबॉर्टन कोश्चन है तो अपना बेस्ट देना ठीक है तो यह हमें दे रहा है एक एन ग्रॉस एम का मैट्रिक्स यहाँ पर मैं रो और कॉलम नम्मर साइन करते ता हूँ जीरो वन टू टू ट्री फोर जीरो वन टू ट्री फोर यह हमें कित्ते का दे रहा गए 5 फ्रॉस 5 का मैट्रिक्स साही है तो अब हम बात करते है कि यहाँ पे जो empty cells है तो यहाँ पे जो भी empty cells है ना empty cells का मतलब मैंने क्या किया है empty cells का मतलब है 0 और 0 मतलब कि हम freely move कर सकते है तो अब हमें लिख देता हूँ free to move अब 1 की बात करते है जैसे कि हमारे question में mentioned है one मतलब obstacle मतलब अकर one है present तो हम उस cell में movement नहीं कर सकते है इससे याद आया अब movement की बात करते हैं कि हमें क्या movement allowed है है ना तो हमें total 4 movements allowed है पहली top फिर left फिर down और right अब में लिख देता हूँ top left down और right also जब आप movements लगाएंगे तो इसी order में लगाना top, left, down right because हमारा compiler इस order में support करते है ठीक है तो यह हमारा question है आई हो अपर question ठंक से समझ आ गया है यहापर में यह कोशी mention कर देता हूँ इसा ही question में mentioned है हम initially हम starting में खड़ेंगे top left corner पे है तो मतलब top left corner मतलब 0,0 तो मान लो यह हम है है तो यह हमारा source है जो है 0,0 और destination था bottom right corner मतलब last होगा last column तो यह हमारा destination है यह आप हमें रीच करना है तो आप हमें पता है कि हमारा goal है हो है source से destination reach करना हमारा पास 4 moments allowed है हमें और moments सभी ले सकते है जब एक empty cell है और अगर one है तो मतलब moment नहीं ले सकते है तो यह था हमारा question मैं पहले आपको recommend करता हूँ कि इसको खुट try करिए before moving further to the solution चलिए आप थोड़ा solution के बारे में बात करते है जैसे कि हमने भी discuss किया हमें total चार direction में movement allowed है है न चार direction में movement allowed है और वो चार direction थी हमारी top, left, down and right मानी है कि initially यहाँ पे हमारा row और column है तो अगर हम top की movement लेंगे तो क्या होगा हमारा row decrease हो जाएगी और column सेम रहेगा वैसे अगर left की movement लेंगे तो हमारा row तो सेम रहेगा इसको मैं तोरह side कर देता हूँ अगर हम left की movement लेंगे तो row तो सेम रहेगी और column माइनस वन हो जाएगी यह न ऐसे down की movement लेंगे तो row प्लस वन हो जाएगी और column सेम रहेगा और अगर right की moment लेंगे तो row same रहेगी वापिस और जो column है वो plus one हो जाएगा ये total 4 direction में हमें जाना loud है है ना तो अब हमें इतना बत है कि हमें 4 direction में जाना है तो चलिए इसको थोड़ा run करके देखते हैं कि कैसे हो तो ये हमारा source था 0,0 पे अब यहाँ से हम सबसे पहले top direction जाएगे तो अगर हम यहाँ से top direction जाएगे अब देख सकते हैं कि हम matrix भाढ निकल जाएगे ठीक है तो हमें कुछ ऐसा सोचना है कि हम matrix से भाढ नाम निकले तो उसके लिए अब बात करते हैं invalid calls के लिए ठीक है invalid calls कि क्या calls valid नहीं है यहाप में मैं लिख देता हूँ invalid calls invalid calls मतलब कि कोई भी invalid call कि अगर हम से matrix भार निकल रहे हैं कि जो यहाप है में नहीं जाना हम simply return कर सकते हैं तो पहली invalid call अगर हमारा row negative हो गया इस case में हमारा जो source row है वो negative हो जाएगा क्योंकि अगर हम minus 1 करेंगे तो हमारा row negative में चले जाएगी हम लिख सकते हैं अगर हमारा row negative है अगर row से बड़ा 0 है और अगर हम left ही call लगाएंगे तो हमारा column negative हो जाएगा और column negative है अब और कुछ देखते हैं अगर अगर हम यहाँ पर खड़े last row पर अब यहाँ से अगर हम down की call लगाएंगे अगर हम down की call लगाएंगे तो हमारे row plus 1 हो रही थी ना तो जो हमारे matrix से भाण निकल जाएगे और हमें matrix से भाण नहीं निकलना तो उसके लिए मैं simply लिए सकता हो if row is equal to n है ना सभी बात है और same same होगा हमारे column के लिए कि अगर हमार column last मैं आपको दिखा तो इसम अगर हम अगर हम यहाँ पे खड़े यह हम अगर हम यहाँ पे खड़े यहाँ से कर हम right moment लेंगे तो हमारा column matrix जबार निकल दाएगा वापस तो अगर column is equal to m तो मतलब हम return कर जाएंगे अब तीसरी invalid call बहुत जांस से सूची है यह आपको पता है हमने discuss कर चुका है जी हाँ अगर हमारा जापे भी हम खड़े है मानली यह array है हम इसके कोई row और column पे खड़े है और अगर यहापे one present है हमें पता है अगर one present है तो हम simply return कर जाएंगे ठीक है अब हमें इतना पता है अब हमें काम करते है इसको वापिस run करके देखते है run मतलब अब इसको देखते है moments analyze करते है तो यह मैं आप erase कर देता हूँ और शुरू से बात करते है हमने सबसे पहले top की moment लगाई उन्हें top की moment लगाई तो हमारे invalid calls थी वो उसको समाल लेगी और हम simply return कर जाएंगे है ना हमने simply return कर जाएंगे left की moment left से क्या होगा हमारा column negative हो जाएगा तो हम simply return कर जाएंगे और down down की moment तो allowed है ठीक है तो हम यहां पर पहुच जाएंगे अब यहां पर हम वापिस यह हमारी चार moments थी चार moments लगाएंगे तो यहां से भी हम सबसे पहले top की लगाएंगे हम यहां से top लगाए और हम वापिस वापर पहुच गए अब समझ रहे हैं क्या हुआ हम यहां पे थे हमने डाउन की कॉल लगाई तो हम नीचे आ गए यहां से हमने वापस टॉप पी कॉल लगाई इसको मैं बेटर समझाता हूँ आपको स्टैक डाइग्राम के थूँ चली देखते हैं इसके लिमें एक स्टैक बना देता हूँ यह हमारी स्टैक है और रो और कॉलम है हम सबसे पहले का खड़ेते हैं सबसे पहले हम 0,0 पे खड़ेते हैं है ना तो 0,0 से हमने टॉप पी कॉल लगाई और मैं एक सेकंड समझाने के लिए यह भी लिया तो ठीक है ठीक है पर्फेक्ट आपकर डी आयर कर लेने हैं हां जी तो टॉप लेफ्ट डाउन टॉप लेफ्ट डाउन और राइट है ना तो हम सही हाँ पर खड़े है अब बात करते हैं स्टैक की है ना हमने सबसे वहले टॉप पी कॉल लगाई तो उससे क्या हो जाएगा जो रो थी वह प्लस वन हो जाएगी रो माइनस वन हो जाएगी सारी क्योंकि जब हम टॉप जाते है तो मैं रो माइनस वन होती है है ना समझ पा रहे ना आप तो यहाँ से माइनस वन हो जाएगा और कॉलम तो सेम रहेगा तो हम सिंप्ली रिटर्न कर जाएगे रिटर्न कर जाते हैं यहाँ से अब यहाँ से हमने लेफटी कॉल लगाई जब हम लेफटी कॉल लगा रहे थे तो हमारा कॉलम कॉलम डिक्रीज हो रहा था तो रो तो सेम रहेगी और कॉलम माइनस वन हो जाएगी तो वापिस यह इन्वैलिड कॉल है ना हम इसको रिटर्न कर जाएगे अब बात करते हैं फिरर दरेक्शन थे हमारी टॉम डिरेक्शन कर्यां डाउं डाउं डं डव्लिटि कॉलम क्या थे मेले जेख लेटी मुझन ब्लाघ। तो इसमें मेरा डिकरीज हो रहा था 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 ना तो मैं वापिस 0,0 पहुच जाओंगा तो ऐसे ही मेरा जो stack है वो चलती रहेगी, repetitive calls लगाती रहेगी और stack overflow आजाएगा या आप कहाज़कते infinite loop में convert हो जाएगा तो इसलिए हमें यह handle करना पड़ेगा ताकि हम A की direction में बार बार move ना कड़ते रहे है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए हमें visited area रहतना पड़ेगा visited area मतलब मैं अपर दिखायतो मैंने आप एक बना रहा था कि में बाद में काम आए तो ठेक है तो यह हमारा visited area था यह विस्हां ना करेगा तो जब भी हम कोई movement लेंगे कोई भी direction में जाएंगे हम visited में mark कर देंगे हम visited array में mark कर देंगे कि to अगर हमने movement ले ली और हम अपनी invalid call में समाल लेंगे कि अगर हम उस जगह पे उस cell पे already गए हुआ है तो हम वापस नहीं जाएंगे यहाँ पे मैं इसके index mark कर देंगे तो यह भी जो visited array यह हम boolean बना रहे है और इसमें true or false store करवा रहे है और जो इसका size है तो इसका भी n cross m होगा क्योंकि हमारे मेंज है जो array है उसका भी n cross m है तो अब चलिए देखते हैं कि visited array से हमारी problem कैसे solve हो सकती है है ना तो यहाँ पे मैं raise कर दो और शुरी से call लगाते हैं यह raise हो नहीं रहा एक second दीजिए यह line वापस बना देते है जल्दी से चलिए देखते हैं यहाँ से हम अपनी पहली call लगाएंगे जो थी टॉप की हम टॉप गए और हमें पता है कि यह invalid call है है ना हमें पता है ना यह हमने invalid calls के बार में discuss किया था इसको भी मैं आपकी screen पर लेया दूँ है ना तो यहाँ पे मैं रखते दो invalid call आपको clearly दिख रहे है सब और जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं तो यह हमारा array है यह visited array है यहाँ पर directions महांक है जहाँ पर move कर सकते हैं top, left, down, right ठीक है और यहाँ पर invalid calls ठीक है अब top गए तो हम return कर जाएंगे क्योंकि matrix से भाण निकल दाएंगे फिर हमने left की call लगाई तो हम वापस matrix से भाण निकल दाएंगे फिर हमने down की call लगाई अब down की call से हम अपने first row में पहुचे और सबसे पहले सबसे पहले अभी हम कई भी जाएंगे ना visited array में true mark करेंगे तो यहाँ पर हमने visited array समाल लेगा यहाँ पर invalid calls में लिख सकते है visited तो वह भी invalid call है है ना lefty call लगाई तो मारा column negative में चले जाएगा down की call allowed है सबसे पहले true mark किया यहाँ पर वापस top call not allowed visited lefty call column negative down की call allowed true mark किया top call visited lefty call column negative में चले जाएगा और down की call allowed अब से पहले visited में true mark किया अब इस देखते है top call visited lefty call column negative में चले जाएगा down की call हम matrix से भाण निकल जाएगे hero increase हो जाएगे और righty call righty call में one है और one हमारा obstacle है है ना तो यहाँ पर array r is equal to one तो मतलब not allowed क्योंकि obstacle है जैसे कि हमने डिसकस किया race कर देता हूं मतलब और अभी मैं visited से भी unmark कर रहा हूं मैं अभी आपको इसका reason नहीं बता हूंगा मैं आपको time by time पता चल जाएगा इसको कि मैं क्यों कर रहा हूं तो में साथ patience रखिये और यह race होने में तो रही problem हो रही है मुझे पता नहीं क्यों हो गया ठीक है अब यहां पर पहुच्छे हम यहां पर फापिस righty call लगाई तो चारो calls हो गए इसकी तो हम return कर जाएंगे यह ना ठीक है और यहां से भी हम visited को unmark कर देंगे अब यहां पर हम second row पर आ गए हम उने इसकी pending calls को complete करेंगे तो हमने यहां से righty call लगाई और यह तो valid है हम यहां पर पहुच गए first column में second row के यहां पर हमने true mark किया तब यहां पर वापिस चार call लगाएंगे पहले top की not allowed क्योंकि obstacle है one है left की call visited down की call one है और righty call righty call में हमने true mark किया अब यहां पर देखते है topic call लगाई अलावड है perfect true mark किया यहां भी topic call लगाई allowed है यहां पर true mark किया यहां पर देखते है topic call लगाई तो हम matrix से भाण निकल जाएंगे है ना तो यह invalid column return कर जाएंगे lefty call लगाई one है not allowed roundy call लगाई visited है और रायट की कॉल लगई, रास्ता है, तो यहा पर हमने ट्रू माक की हैने सबसे पहले, और फिर हम यहाँ पे बहुचे। आपे टॉपी कॉल लगाई बार चले जाएंगे लेघ चैनल लगाई वंड़ां कीवान कीवान लाऊड है by मार्ट कर दो आपकहौल अगा हमाही रू न् spouse नेगट कॉल बिगाएक नैगे में लेफह विज़ीते दי सीटर दॉट अलॉट हैं आप्र लेफटी कॉल इस ते हुम्हाज हैं और यह आप हुए अलाओ यहा है यहां पर विश्टक्रल हो गई हैं तब अब जब सारी गॉल होते थे हम क्या करते थे हम रिटर्न करते हैं अब तो सारी कॉल होगी न पुछ रहा है नहीं और अपने विजिटेड अरे से भी अन्माक कर दिया चाहिए, अब हम यहाँ पर पहुचे, second row के last column में यहाँ से हमने इसकी pending calls complete करी, तो यहाँ से हमने down की call लगाई तो हम यहाँ पर पहुचे, हमने true mark किया अब हम यहाँ पर पहुचे, अब देखते क्या होगा top की call लगाई, तो visited है, तो not allowed, left की call लगाई one है, not allowed, invalid, और down की call लगाई यहाँ पर हमने जब भी भी down की call लगाई ना, तो हमें अपना पहला answer मिल गया हम source destination पर reach कर गए, देख रहे हैं तो हम यहाँ पर पहुच गए जलिए देखते हैं, हमारे जो पहला पात है, वो क्या है हमारा पहला बात कुछ ऐसा है की down, down, तो, फिर right, फिर top, फिर right, राइट, और फिर यह, यह हमारा पहला पहला पात है, और इस से ही मैं आपको बदाना चाहँँ कि हमें अपना answer क्य से print करना है? तो इसके लिए देख लिए था हमें अपना answer कैसे print करने है हमारा ऐसा है न पहला बात हमें answer पर जो भी हम movement लेते हैं हमें वो print करनी है जैसे कि इस case में हमने सबसे पहले क्या किया हम down गए फिर वापस down लग गए फिर right गए, फिर right गए फिर top, फिर top फिर right, फिर right फिर down, फिर down फिर down, और फिर down तो हमें, यह हमारा एक path है, तो ऐसे हमें सारे path print कराने है, इस format में ठीक है, जो भी हम direction में move लेते हैं, तो यह हमारा पहली direction आ गई, आप continue करते हैं अपने run को ठीक है, तो यहाँ पे, मैं पहले क्या करना जाँगा, कि जितना हमने लिखाए न, उसको code करके देखते हैं, तो आपको साथ-साथ पर सामझ आते रहें अलिए, देखते हैं तो यह हमें flood fill function दे रखा है हमें maze pass करी गई है source row, source column एक एक सेकंड दीजिए इसको मैं इसको मैं तो हमें एक flood fill function पास्ट है जिसमें maze पास्ट है, source row, source column एक answer सो फार तो हमें answer सो फार में जो भी movement लेता है हमें वो add करानी है अब पहले क्या बात करते हैं, पहले बात करते हैं कि जो भी हमें directions में movement allowed दी ठीक है, तो आपको पता है कि हमें, एक सेकंड इसको मैं default कर दे दो प्रेटर दिखे तो आपको पता है कि हमें चार डारिक्शन ही क्या हो रहा है तो हम देखते हैं कि हमें एक full function दे रहा है, जिसमें मेज, सोर्स रो, सोर्स कॉलम और एक आज़र सोफार past है तो सोर्स रो, सोर्स कॉलम तो हम initially टॉप लेट पे ख़ड़ी देना तो जीरो और जीरो पास कर गए है और आज़र सोफार एक स्ट्रिंग है जा भी हमें एपनी सारी directions add करनी है नहीं देखते है तो हम पहले बात करते है जो भी हमें movements लाउक दी तो हमें अब जैसे कि आपको पते है हमें 4 movements लाउक दी 4 movements total है नए एक top की एक left की right की और down की है ना यह चार हो यहां पहे उसकी recursive call लगा लेते हैं तो maze source row source column और answer so far अब पहले बात करते हैं लिफ्ट कॉल की अरे और तो हमें एक फ्लॉट फिल फंक्शन दे रहे हो है जिसमें मेज सोर्स रो और सोर्स कॉल हम तो 00 है विकाज हम टॉप लिफ्ट और पर खड़े है राइट और एक स्ट्रिंग पास करी गई है अंसर सो फार अब हमें आंसर सो फार में जो भी हम मोमेंट लेंगे हमें वह एड करवानी है और आउटपट कुछ ऐसा होगा मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है इस फॉर्माट में जैसे कि हम ने डिसकर्स किया अभी अब हमें पता है कि हम एक विजिट आरे चाहिए हुआ जो किले कि अभी ने सारी मुवमेंट मार्क करें अब इसमें हम लोल कर आएंगे अना तूपरे मैट्रिक्सि't प्राइवाट स्करेंगे सारे रों ठीक है आप यहां पर अप ना array equal to इक और array बना लिया Hello guys हाँ, तो हमें flood fill function pass कर गए है मेस पास कर गए है, source root, source column और आंजर सोफा, मेस तो हमारी array है source root, source column मतलब हम जाब पर starting में खड़े है, तो हम टॉपलेट कॉर्णर पर खड़ेती है, तो हमने 0,0 pass कर गए है, और आंजर सोफा हमारी empty string है, इसमें हम जो भी direction, जो भी movement लेंगे आड़ कर देंगे, यह अगर हम down जाएंगे, तो हम d आड़ कर देंगे, left जाएंगे तो l आड़ कर देंगे, right जाएंगे तो r आड़ कर देंगे तो यह हमारा function जो हमें pass कर गए है, अब सबसे पहले बात करते हैं कि हमें एक visitate चाहिए होगा, जैसे हमने अब मैं चाहूँगा कि इसमें हर जगा मैं false put करवा दू है तो एक array ले लिया column पर traverse करते है तो for i in range m अब मैं a में append कर दूँगा, जो भी मेरा array था a.append false हर जगा मैं false रख दूँगा और end में अपने visited में append कर दूँगा, a तो वे ने एक basically क्या किया है एक visited आ रहा है बनाया ना बस और क्या और यहाँ पर तो यह नीचे आएगा ना ठीक है perfect, यहाँ पास कर देता हूँ n और m, n और m क्या है मेरे row और column number of row and column और visited भी पास कर दूँगा, जो हमने बनाया यह n और m मैंने क्यों लिया है, मैं आपको दिखाऊंगा, अभी ठीक है और यहाँ भी पास कर दिया, n, m और visited मैंने visited समाल लिया, अब बात करते हैं कि directions के बारे में, हमें क्या directions में जाना loud है, तो आपको बदा है कि हमें total 4 direction में जाना loud है, तो उसके लिए total 4 call लगी, तो call लगाते हैं, maze, source row, source column, answer so far, n और time, यह हमने से pass किया अभी, आप पहली call के बारे में बात कर दें, तो पहली call में क्या होगा, हमारा source row decrease होगा by minus 1, क्योंकि हम top जा रहे हैं, और answer so far में क्या add होगा, जी हाँ, answer so far में top add होगा, बाकी कुछ ऐसी रहेगा, अब बाकी calls में क्या होगा, left call, left call में source row तो same रहेगा, बड source column minus 1 हो जाएगा, और answer so far में L add करवादेंगे, अब down की call, down की call में जी आपका source row है, वो by 1 increase हो जाएगा, तब answer so far में D add करवादेंगे, और जी आपकी last call है, तो उसमें क्या होगा, source row, source row तो same ही आएगे आपकी, बड जापका source column है, वो plus 1 मतलब right की call, increase by 1, तो यह total 4 call आपको allowed होगी, है ना, और सबसे पहले आपको क्या करना था, कि अपने visited है, जो आपने visited ले रखा है ना, तो उसमें true mark करा दिया हमने, सबसे पहले, कोई चिंदा नहीं करी, true mark करा दिया, और फिर हम invalid calls के बारे में बहुत कर लिते हैं, जैसे कि हमने देखा, हमने total charge point देखे, कि अगर हमारा row negative में हो जाए, row matrix से भाँ निकल जाए, है ना, कितनी matrix लेहन थे, उससे भाँ निकल जाए, वोई column के है, अगर column negative में हो जाए, यह column, column से भाँ निकल जाए, total number column से, या अगर one present है, cause one obstacle है, या हमने already visit कर रहा है, तो in case को अब handle करते हैं, अपने invalid calls में, तो यहाँ पर, मैं लिख लेता हूँ, invalid, यह ना, तो if, हमारा source row negative में हो गया, जीरो बढ़ा हो गया, हमारे source से, मतलब negative में चला गया, या source column negative हो गया, या source row is equal to n, अब यहाँ पर n हमारा काम है, कि बारबर हमें size use करना बढ़ेगा, तो इस अच्छा parameters में पास कर दिया हमें, या source column is equal to m हो गया, और, अब obstacle के हमें बात करते हैं, कि अगर हमारे maze में source row और source column में one present है, तो इसका मतलब obstacle है, अब पर allowed नहीं है जाना, और हमना उसका already visit कर दिये, उसके लिए हम लिख सकते है visited, visited equal to true, सभी बात है, अगर अगर ऐसा case है, तो हम simply का करेंगे, हम simply return कर जाना है, full screen कर देता हूँ, यह तो हमने इतना code लिख लिए, अब बाकी वापिस समझते हैं, और समझते हैं, तो हमें अपना answer का मिलना था, हमें अपना पहला answer मिलना था, तो हमें अपना answer था, लास्ट रो हो जाए, तो उसका मैं लिख सकता हूँ, इस source row is equal to n-1, and source column, last column ना, so source column is equal to m-1, है ना, इसका मतलब हमें अपना answer मिल गया, तो हमें simply answer so far, जो हम add करा रहे हैं, उसको print कर देंगे, यहाँ पर answer के उपर बात करते हैं, answer, if source row is equal to n-1, and source column is equal to m-1, इसका मतलब हमें अपना answer मिल गया, हम simply print कर वादेंगे अपना answer so far को, जो हम तब से लेके चल रहे है, parameter में, हमना answer so far को print कर वाया है, फिर क्या करने है, हमें return करने है, उसके बाद हम return कर जाएंगे, सही है, तो अब अब अपना, जो हम run कर रहे थे, अब उसको continue करते हैं, हमने अब एक ही direction find करी थी न, अब बाकी पात explore करने ही कोछिश करते हैं, तो हम यहाँ पर पहुचे, हमने right की call लगाई है, अब हमने right की call में लाके देखा, कि path ही नहीं है, है न, तो हम simply right की call से भार चले जाएंगे न, तो हम simply return कर देंगे, और यहाँ से unmark कर देंगे, फिर इहाँ पर पहुचे, यहाँ पर अमने right की call लगाई, तो हम वापर इस metric से भार निकल देंगे, तो चार घॉड हो गई, हमने यहाँ से return किया, और यहाँ से unmark किया, यहाँ पर पहुचे फर्स्ट रों में रेटी कॉल लगाई रिटर्न किया चार कॉल्स हो गई और यहाँ से अनमार्क किया यहाँ पर पहुचे आप इस रेटी कॉल लगाई चार कॉल्स हो गई तो रिटर्न कर दिया सिंपली है नए यहा से अनमाक कर दिया यहापर भी चारो कल जी सके अल्रेडि हो रहALK है और हैAm to return किया इसके भी चारो काल हो रहते है तो रिटर्न किया यहा से अनमाक करना मदो न न यहासे भी अनमाक कर दिया अब यहाँ पहुचे हम 1st row तो यह second column में, यह आज इसकी left call लगाई, तो one है, not allowed obstacle, down call लगाई, visited है, और right call लगाई, वापिस one है, तो रास्ता तो है नहीं न, चार call लगा ली, तो simply return कर जाएंगे हैंना, और unmark कर जाएंगे, अब यहाँ पर होचे हम, second row के second column में, अब यह द्यांचे देखना, हमने सबसे पहले left call लगाई, हम left call लगाते हैं तो visited है, फिर हमने down की call लगाई, तो हमें यहाँ पर एक रास्ता मिला, यहाँ पर जाना तो allowed है, तो सबसे पहले हमने true mark करना तो हमने visited में true mark करा, यहाँ पर पहुचे, top call लगाई, visited, left call लगाई, one, down की call लगाई, allowed है, true mark करा, ठीक है, अब अपने last row में पहुचे, तो हमें top call लगाई, visited है, left call लगाई, down की call लगाई, तो हमारा इस बार आंसर ऐसा कुछ आए, कि down, down, right, down, down, right, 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 है न, यह हमारा second answer आगया, अब हमने recursion को continue करते हैं, और फिर अभी आपको मैं यह भी समझाना चाहूँगा, कि अभी पता चलेगा, कि हम visited को अनमार्क क्यों कर रहे हैं, कि आपे इसकी चारो call हो गई, तो हमें क्या करना था, हमें इसको return करना था, और अनमार्क करना था, या से इसकी चारो call हो गई, तो return करा, अनमार्क किया, इसकी एक call रह गई है, तो right ही call लगाई, बढ़वाने नहीं जा सकते चारो कॉल्स हो गई रिटर्न किया और अन्माक किया अब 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 यह देखना यहाँ पर हमें अपना एक रास्ता दिख रहा है कि हमें एहाँ से जाके शायद अपना रास्ता नहीं मिल जाए अब अगर हम विजिटेड अन्माक नहीं करते कभी तो यह वाला रास्ता हमने कभी एक्स्लोर्ट नहीं कर पाते मेरी वात समझ रहे हैं मैं आपको दिखादने चारो क्या कह रहा हूँ मैं तो हम ऐसे गए थे कुछ पहले है ना हम ऐसे कुछ गए थे तो हमने सबको विजिटेड माक किया था है ना तो मतलब यह वाला कॉलम है तो यह भी विजिटेड होता बट हमने उसको अन्विजिट भी करा जब हम रिटर्न किया हमने अन्माक किया बट अगर हम अन्माक नहीं करते तो हम कभी यह वाला रास्ता एक्स्प्लोर नहीं कर पाते हैं है ना हम कभी इधर जाई नहीं पाते हैं तो इसलिए हम तब से अन्माक कर रहे थे तो यही मेरा पॉइंट था आपको हरमेशा अन्माक कराने का थाकि आप सारे रास्ते एक्स्प्लोर कर पाओ है ना तो इसको कं वकिल लाद आए हम वापिस उपरपाचेंगे कोई निए मांग करा आ उने मेंक डराइंगे टीव्यां कि सब लिप्सक्त एम लिखाएंगे तो प्रो magnitude में भार निकल लाओनगे तो इन्वारेड़ помог कियो अधीज़्या से AN deixa तौपी कॉल इन्वालेड है भार निकल देंगे लेफटी कॉल बन है नॉट अलाओड डाउन की कॉल डाउन की कॉल बिलकुल लाओड है तो यहाँ पर हमने टू माक कर रहा है अब हम यहाँ पर बहुचे है अब यहाँ पर देखते है तौपी को लगाई विजिटेट है है अन माक कियो अब हाँ पे स्वी कॉल कन पंडिंग का लगाई विजिटेट १ी उल फैसे खुआ विटा गॉड डेमकोट फैसिश् प्रहाइव तो झारख आथ थे कॉल लगाई विजिटेट है विद्धिर्ण कियो अन माकियो को अनो बढ़ान की खौल लगाई कि पिप राइट को लगाई वहार निकल जाएंगे तो रिटर्न किया प्हेले अब लेक्व में लेकें से हमने पुझा क्या को लगाई लाउड है हमने गिपना अंसर मिलिए असर 3rd answer मिल गया कि JC है उसको को बार बना दे तक हमारा 3rd answer हरो यह रहा थर्ड रांसर हर्ट डाॉइ डाउड डाउड राइट णडाउड कि रही हमारा 1 सय तभ तुए का वह मौन है करते हैं dai into कॉल से कोई रास्ता तो है नहीं हमार निकल जाएंगे हम रिटर्न कर जाएंगे और इसको अनमाक कर देंगे अब यहां से हमने वापिस सेकेंड रो से रैटी कॉल लगाई रास्ता नहीं है हमने रिटर्न किया और अनमाक किया यहां से इसके चारो कॉल हो गई हमने रिटर्न क एक काल रहती है तो हमने पहले राइट लगाई तो इसे हमारा पूरा रिकरजिन का फ्लो चलेगा, हमें एंड में तीन आंसर मिले है और हमने एक आंसर कोई जैसे देखा हम आउट इसे एसे फॉर्माट में प्रिंट कराने है तो यह हमारा explanation था, इस code का, जो main logic था, I hope आपको समझ आए, अब इसको code complete करते है, तब आपको समझ आगे होगा, कि हमें एक visited को false भी कराना पड़ेगा, हमें जो अपने visited लिया है ना, उसको हमें false भी कराना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं लिख दे तो visited, ऐसा, visited, जो भी source, row source कॉलम है, उसको false करा जा, और यहाँ पर true mark कराने, T तो caps lock होगा न, इसका बड़ा होगा, सही है, तो यह हमारा code था, अब इसको एक बार रेन करके देखते हैं, अब चलिए देखते हैं कि चलता है या नहीं चलता, तो यह error आ रहा है इस line में, चलिए देखते हैं क्यों आ रहा है, 9.4 में, source, हमने यहाँ, double equal to नहीं लगाया, हम चेक नहीं कर रहें, और एक बार जल्दी से review कर लेते हैं अपना code, सही लग रहा है, सही लग रहा है, हम, यहाँ पर हमने in नहीं लगाया, कोई नहीं, और, यहाँ अब हमने थोरी indentation की गल्दी-गर्दी, यह visited अंदर आएगा, हाँ, code सही लग रहा है, सो run करके देखते हैं, accepted, अब इसको submit करते हैं, perfect, accepted, सो यही था इस question के लिए, मुश्किल नहीं था, बहुत simple और बहुत interesting question था, अगर आपके question समझ आया, तो do not forget to like, subscribe and comment, thanks for watching.